प्रेमी के पास आ गई जहां दोनों ने मंदिर में शादी भी कर ली बॉर्डर पार बाली ये प्रेम कहानी चर्चा का विशय बनी हुई है ये पूरा मामला बिहार के समस्ती पुर जिले के रोसरा थाना एलाके का है जहां प्रेमी योगल की मंदिर में शादी कर आई गई है मही प्रेमिका के परीजनों ने नेपाल में मामला दर्ज कराया बताया गया कि अपने पती का घर छोड़कर आई महिला अब अपने प्रेमिके साथ ही रहना चाहती है जानकारी के मताबिक बिशनपुर गाउं के 24 साल के विकास कुमार की नेपाल की 26 साल की पारवती से फेस्बुक पर दोस्ती हुई दौनों की बीच एक साल तक चैटिंग और बातचीत होती रही इसी बीच दौनों में प्यार हो गया जिसकी बाद शादी शुदा महिला नेपाल से 128 किलो मीटर की दूरी तैकर रोसरा अपने प्रेमी के घर पहुँच गई पारवती की माने तो वो अपनी मर्जी से अपने घर और पती को छोड़ कर आई है वो अविकास के ही साथ रहना चाहती है जबकी पारवती के परीजन नाराज है उन्होंने नेपाल में मामला भी दर्जक कराया है हालाकि पारवती बापिस जाना नहीं चाहती कौन सा गाउं है कि विसनपुर था ना राजी खुशी से रह रही हो नेपाल से कोई दवाब भी है हाँ दवाब रहे हुआ मुकर्मा हुआ है हाँ आप साधी सुधा है का हाँ साधी किये हुए थे फिर ये दूसरा साधी है कहां रहना चाहते हैं यहां पर बताएं कैसे इन से प्यार हुआ कैसे आप साधी कर लिए नेपाल की लर्की से इंडिया का अदमी मुझे तो फेस्बूक से कॉंट्रेक हुआ है कि उसकि इस फेस्ट को अठ वे बात उत करा और मुझे बोला साधी करेंगे थे था मुलें नहीं आप आएंगे बोला आप साधी सुधा है कि वह घर पता बजने के लिए कि हम भेजे तो मेरे पास आया और आने के बाद भी मैं इसको बोले हैं अगर तुझे अच्छा नहीं तुझा सकते अभी सारी से पहले हैं वो चुछ लेकिन ब्रला मैं खुछी रहता हूं यहां बाइख पुर्बा कर रहता हूं मैं रहूंगा तो मैं ठीक जब तुम रहने के लिए चाहती हो यहां पर मैं रखूंगा